निर्माण हो रहा है। पिछले दो तीन दिनों से इस क्षेत्र में लगातार घूम रहे थे और पिछले दिनों में उन्होंने कुछ स्वास्थ्य का, इसके अलावा एजुकेशन में क्या प्रोग्रेस हो रहा है उसका उन्होंने कवर किया था और आज वहीं पे अरनपुर के आसपास में सारी चीज़ें देख रही थी। और जब उन्होंने सड़क का निर्माण होते देखा तो उनको लगा कि ये सड़क को भी देखना चाहिए और उन्होंने उस सड़क पे जाना चाहा। जब वहाँ पे अरनपुर में जो हमारे जो थाना के स्टाफ थे, सब इंस्पेक्टर, उनको पता चला तो वो भी उनको सुरक्षा देने के लिए साथ में चल दिए और जो नीलाबाई का मोड़ है वहाँ से करीबन तीन किलोमीटर की दूरी पर नक्सलियों के द्वारा घात लगाकर हमला किया गया, एम्बुश किया गया और जिसका बहादुरी से हमारे जवानों ने जवाब दिया, जिसमें करीबन पैंतालीस मिनट तक फायरिंग हुई थी और उसके बाद हमारे दो जवान और कैमरामैन की शहादत हुई है। परंतु मैं भी घटनास्थल पे गया था और घटनास्थल में काफ़ी देर रुका था और वहाँ के आसपास कुछ क्षेत्रों को देखा तो इस मुठभेड़ में नक्सलियों के भी कम से कम दो नक्सलियों के मारे जाने की प्रबल संभावना है। चूँकि हमें डेड बॉडी प्राप्त नहीं हुई है, परंतु जो खून और घसीटने के निशान थे उसके आधार पे कह सकता हूँ कि दो नक्सलियों के मारे जाने की संभावना है। तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है और क्षेत्र में जो लगातार जो विकास के काम हो रहे हैं उसको व्यवधान करने के लिए नक्सली लगे हुए हैं और लगातार इस ओर जहाँ भी अंदरूनी क्षेत्रों में जहाँ पर उनका थोड़ा भी अभी स्ट्रांग होल्ड या उनका थोड़ा वर्चस्व बचा हुआ है, उस क्षेत्र में फोर्सेस घुसने का प्रयास, जाने का प्रयास कर रही है, उस क्षेत्र में अपना होल्ड बनाने का और ग्रामीणों का जो कॉन्फिडेंस है उसको जीतने का प्रयास कर रही है। तो लगातार उसमें नक्सलियों के द्वारा व्यवधान किया जा रहा है और मैं यही कहना चाहूँगा कि ये शहादत बेकार नहीं जाएगी और जिस प्रकार से दंतेवाड़ा में विकास के काम चल रहे हैं वो लगातार आगे भी चलता रहेगा। और साथ ही साथ मैं आपके माध्यम से ये भी विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जो अभी इलेक्शन का प्रोसेस चल रहा है उसको हम शांतिपूर्वक तरीके से और एक चैलेंज के रूप में उसको हम पूरा करवाएंगे। और हम सभी आपके माध्यम से सभी ग्रामीणों को और जितने भी वोटर हैं उनको अपील करते हैं कि आप निर्भय होकर बिना डर भय के अपना मताधिकार का प्रयोग करें। और इसके लिए यहाँ पे जितने भी जो सी आर पी एफ हैं, साथ में जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस हैं, D R G, S T F और जो बाहर से फोर्सेस आई हुई हैं वो आपके सहयोग के लिए हैं और हम पूरी तरीके से इसके लिए कमिटेड हैं कि हम अच्छे से चुनाव यहाँ पे कराएंगे। परंतु नक्सलियों के जो मंसूबे हैं, विकास में व्यवधान और किसी तरह जो क्षेत्र पिछड़ा हुआ है उसी को स्टेटस को उसी दशा में बने रहे, इसके लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। और ग्रामीणों को भी कई बार र्यूमर फैला करके उसको अफवाह में रख के उनको मतलब कि बांधने का, अपनी ओर बांधने का प्रयास करते हैं। परंतु जिस प्रकार से धीरे धीरे ग्रामीणों का मोह भंग हो रहा है और धीरे धीरे लगातार वो प्रशासन पुलिस के पास आ रहे हैं अपनी समस्याओं को लेकर, अपनी बातों को रखने के लिए, ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेटर हैं, बहुत ही अच्छा संकेत है। और हम आशा करते हैं कि आने वाले दिनों में जो विकास के काम यहाँ पे चल रहे हैं वो विकास के काम इसी गति से चलता रहेगा और हाँ दंतेवाड़ा ज़िला एक नई बुलंदियों को छुएगा। और कोई अगर क्वेश्चन है तो आप।
सर और भी कुछ आईडीज वगैरह भी बरामद हुए वहाँ से।
नहीं नहीं जैसा कि बता रहा हूँ कि उस जब से सड़क का निर्माण शुरू हुआ है उसमें लगातार नक्सलियों के द्वारा व्यवधान, चाहे वो स्पाइक होल्स हों, चाहे प्रेशर आईडीज़ हों, जो वायर कंट्रोल आईडीज़ हों, इसके द्वारा लगातार उनके द्वारा फोर्सेस को नुकसान पहुंचाने का उनका प्रयास किया जा रहा है, परंतु अभी तक कामयाब नहीं हुए थे। आज भी जो आरोपी निकली हुई थी उसी को एम्बुश करने के लिए आज उन्होंने बड़ी संख्या में वहाँ पे करीबन पचास से साठ संख्या में वहाँ पे आए हुए थे, पर परंतु इसमें साथ में जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस का फोर्स चल रही थी और उसके साथ में कैमरामैन जो थे वो आगे निकल गए, वो सड़क का फ़ोटो कवर करते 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 थोड़ा आगे निकल गए थे और उसी बीच फायरिंग स्टार्ट होगी और उसमें हमारे तीन दो जवान और एक सब इंस्पेक्टर, एक सहायक आरक्षक और एक कैमरामैन की शहादत हुई है। और मौके पर से करीबन आठ से दस आईडीज़ बरामद हुए हैं। इसके अलावा उनके द्वारा जो ग्रेनेड फेंके गए थे जो कि फूटे नहीं, हाँ वो भी करीबन आठ से दस संख्या में ग्रेनेड मिले हैं मौके से। और बाकी अभी भी फोर्सेस वहीं पे हैं और बहुत सारे आईडीज़ को हमने डिफ्यूज़ किया है, बहुत सारे अभी भी जो ज़मीन में लगे हुए हैं उनको हम निकालने का और डिफ्यूज़ करने का प्रयास कर रहे हैं।
सर वहाँ पे सी आर पी एफ की आर ओ पी ऑलरेडी लगी हुई थी, वहाँ पे पर्चे नए, मतलब पर्चे हम लोग गए थे स्पॉट पे, पर्चे भी नए दिख रहे थे एकदम। उसके बाद एंट कैसे नहीं मिला कि सर ढाई सौ तीन सौ नक्सली एकदम से आ जाते हैं और डट्टू मतलब मीडिया भी साथ में जा रहा है, तो उसके बाद मतलब कैसे, क्या इंट फेलियर रहा या फिर क्या, मतलब एकदम से?
नहीं नहीं ये बता बता रहा हूँ कि अगर वहाँ का टोपोग्राफी और वहाँ का जो झाड़ियाँ जो बुशेस हैं अगर उसको देखेंगे, हाँ जहाँ पे घटनास्थल है उसके अगर लेफ़्ट फ्लैंक में देखेंगे तो बहुत सारी झाड़ियाँ हैं। अगर उसमें झाड़ियों में अगर कोई आदमी अगर लेट के बैठा हुआ है तो अनलेस उस आदमी के पास कोई नहीं जाएगा तब तक उसका पता नहीं चल सकता है। चूँकि आरोपी अभी लग रही थी, पूरी तरह आरोपी लगी नहीं थी, हाँ पूरी तरह आरोपी लगी नहीं थी, चूँकि आरोपी लगना शुरू हुआ था और इन्होंने जाना शुरू कर दिया था। जब इन्हें पता चला सब इंस्पेक्टर को तो वो भी साथ में उनका देते लगे और उनको लगा कि, लेकिन वो मोटरसाइकिल पे थे और तेज़ी से आगे बढ़ गए और आरोपी थोड़ा पीछे रह गया था। हाँ और यही हाँ इसी का फ़ायदा नक्सलियों ने उठाया और उन्होंने लगातार जो उसी समय फायरिंग किया उसमें मतलब कि चपेट में आ गए, जिसके कारण से। परंतु जो भी जवान वहाँ पे जो मौके पे करीबन तीस जवान हाँ थे, उनके द्वारा बहुत ही बहादुरीपूर्वक जो पचास साठ नक्सली थे उनका जवाब दिया गया और उनको काउंटर एम्बुश करके घेरने का प्रयास किया गया और जिसमें दो नक्सलियों के मारे जाने की जो प्रबल संभावना है और जिसके कारण से वो भागने को मजबूर हुए हैं। और इसके बाद नक्सलियों का पीछा करीबन डेढ़ किलोमीटर तक किया गया और उसमें से जो हथियार दो हथियार ले जा रहे थे उनको भी बरामद करने में पुलिस ने सफलता पाई है।
सर, आप ये बता सकते हैं क्या कि इससे पहले कितने मीडिया हाउस उस गांव को कवर करने गए थे?
नहीं नहीं, मीडिया हाउस का इसमें कोई एग्जैक्ट फिगर हाँ मैं नहीं दे सकता, क्योंकि बहुत सारे जो मीडिया पर्सन हैं वो अपने स्तर पे हाँ बहुत सारे क्षेत्रों में कवर करने के लिए जाते रहते हैं, परंतु मेरे नॉलेज में कि कितने आदमी गए इसका पता नहीं। परंतु उस सड़क को जो काम चल रहा है बहुत सारे लोग उन्होंने कवर किया, जो वो मतलब कि प्रिंट मीडिया के और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से जो जानकारी मिली, बहुत सारे समाचार जो पढ़े हैं उससे लगता है कि बहुत सारे पहले भी उस सड़क को कवर करने गए हुए थे।
सर
सर क्या कुछ नक्सली हथियार भी लेके गए, वॉकी टॉकी या कैमरा भी ऐसे ले जाने की बात आ रही है?
हाँ, कैमरामैन का जो कैमरा है वो मिला नहीं मौके से, संभवतः उनको नक्सली ले गए। इसके अलावा एक वॉकी टॉकी वहाँ पे नहीं मिला है और एक ए के फोर्टी सेवन नहीं मिला है, जिसकी वहाँ पे सर्च कर रहे हैं। चूँकि दो हथियार हमको हाँ पीछा करने से मिल गया है, तो अभी भी फोर्सेस वहाँ हैं, क्योंकि झाड़ियाँ वहाँ पे इतनी घनी है और अगर कहीं पे अगर गिरा होगा तो उसको अभी ढूंढ रहे हैं, तो संभावना है कि मिल सकता है। परंतु एक हाँ
सर ये, ये टीम को प्रशासन की परमिशन थी क्या कवरेज वहाँ जाने के लिए, कि सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ जानकारियाँ थी कि एस पी भी साथ में थे टीम के, ये थोड़ा बताएं।
नहीं नहीं थोड़ा सा इसमें कन्फ्यूजन है, एस पी साथ में नहीं थे, जैसा अभी एस पी साहब हैं इनसे आप डायरेक्ट पूछ भी सकते हैं। और जैसा कि मुझे बताया गया कि एस पी साथ में नहीं थे, ये पालार में जो दो दिन पहले जिला पंचायत सदस्य के घर में जानलेवा हमला हुआ था, बेसिकली उसको घर के और वहाँ पे देखने गए थे। और जब इन्हें पता चला कि डी डी वाले कवरेज करने के लिए जा रहे हैं तो उन्होंने अरनपुर की पार्टी को बताया कि आप इनके साथ में सुरक्षा के लिए चले जाओ, क्योंकि पार्टी ऑलरेडी उस सड़क पे निकली हुई थी, तो इसलिए पार्टी साथ में चली गई। लेकिन जो आरोपी अभी लगना शुरू हुई थी, धीरे धीरे लग रही थी और धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी, और इसी बीच ये मोटरसाइकिल में थोड़ा आगे निकल गए और उसमें हाँ नक्सलियों के फायरिंग में उसमें आ गए।
बट सर ये घटना करीब साढ़े दस बजे हुई है और आरोपी मतलब वहाँ से जैसे मेन रोड से भी करीब एक डेढ़ किलोमीटर तक ही मेरे ख्याल से आरोपी पहुँच पाए, क्योंकि ढाई तीन किलोमीटर पे इंसिडेंट हो गया था और प्लेन एरिया ही था, मतलब साइड दूर में ज़रूर झाड़ियाँ थी, तो क्या आरोपी मतलब सर आगे तक नहीं पहुँच पाई? मतलब ये
नहीं नहीं, आरोपी का अपना जो टाइमिंग होता है, आरोपी कब निकालेंगे और कितने बजे कितना दूर कवर करेंगे, क्योंकि कोई आरोपी का स्टैटिक नहीं कि इसी पॉइंट में जाके बैठना है। हाँ, क्योंकि हम प्रेडिक्टेबल मूवमेंट नहीं होने देना चाहते हैं। और ऐसा ब्रीफिंग मतलब कि सी आर पी एफ के हाँ उनके जो भी कमांडेंट हैं और डी आई साहब जितनी भी टीमें हैं उनको ऐसा है कि थोड़ा सरप्राइज़ मूवमेंट, कभी हम एक किलोमीटर निकाले फिर रुके, फिर थोड़ी देर के बाद फिर आगे गए, इस तरीके से। और इसी तरीके से हाँ मोड़ से नीलाबाई मोड़ से गांव तक सड़क पहुंच चुका है। हाँ मतलब कि जिसमें मिट्टी का जो अर्थ लेइंग का अर्थ ले का काम होता है वो हो चुका है, मुरुम का भी काम हो चुका है, उसमें अभी हाँ जो चिप्स है चिप्स डल रहा है, तो तो विभिन्न स्तरों में काम उसमें कर रहे हैं। तो फोर्सेज इसमें चूँकि बहुत सारा जो जो वहाँ से जहाँ घटनास्थल वहाँ से गांव मुश्किल से डेढ़ किलोमीटर गांव है।